हेलो स्टूडेंट्स, ये आपका पार्ट सिक्स वीडियो इस चैप्टर का। पार्ट सिक्स वीडियो में प्रश्नावली थ्री बी पे है और क्वेश्चन नंबर है वन। कह रहा है समीकरण सेवन एक्स प्लस टू वाई बराबर में ट्वेंटी टू में यदि y बराबर एक बटा दो तो x का मान ज्ञात कीजिए। तो हमें करना क्या है, जो ये आपका रैखिक समीकरण दिया ना seven x plus two y बराबर में बाईस, इसको क्या करना होगा, y की जगह मुझे वन बाई टू रख देना होगा। यहाँ लिख देंगे y बराबर वन बाई टू पर। चलिए देखते हैं क्या हो जाएगा समीकरण में, seven x plus two into में y की जगह क्या रख देंगे वन बाई टू और बराबर में ट्वेंटी टू, ये कट जाएगा, एक बचेगा यहाँ पर, तो सेवन एक्स प्लस में वन बराबर में ट्वेंटी टू, तो क्या हो जाएगा सेवन एक्स बराबर में हो जाएगा ट्वेंटी टू माइनस वन, यानी कि सेवन एक्स बराबर में ट्वेंटी वन, यानी एक्स बराबर में आ जाएगा ट्वेंटी वन बाई सेवन, कट जाएगा कितना बार में, तीन बार में, तो एक्स बराबर में क्या आ जाएगा तीन। समझ गए। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। चलिए क्वेश्चन नंबर दो देखिए, कह रहा है हल करें, यहाँ एक्स और वाई का मान हमें निकालना है। तो मैं क्या करता हूँ, एक समीकरण इस पहले वाले को पहला समीकरण और दूसरे वाले को दूसरा समीकरण ले लेता हूँ। यहाँ पे पहले लेंगे समीकरण दो से। आप कहोगे कि सर समीकरण दो को क्यों ले रहे हैं, क्योंकि वहां देख रहे हैं उसमें एक ही वेरिएबल सिर्फ y है, तो वहां से हम लोग y का मान आसानी से निकाल सकते हैं। यहाँ से y का मान क्या आ जाएगा माइनस का तीन, लिखेंगे y का मान समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक में रखने पर। चलिए समीकरण एक कहाँ है, ये रहा आपका टू एक्स प्लस का थ्री वाई बराबर में सेवन, यही ना है समीकरण एक। चलिए अब यहाँ पे y का मान हम लोग माइनस तीन रख देते हैं, तो two x plus three into में माइनस थ्री बराबर में सेवन। यहाँ देखिए टू एक्स माइनस का नाइन हो जाएगा ना, थ्री थ्री जा नाइन हो जाएगा, प्लस माइनस माइनस आ गया और बराबर में सेवन। टू एक्स बराबर में हो जाएगा सेवन प्लस में नाइन हो जाएगा, यानी टू एक्स बराबर में यहाँ से कितना आ जाएगा आपका सोलह, यानी x बराबर में सोलह बटा दो कट जाएगा आठ बार में, यानी x का मान कितना आ गया आठ आ गया। तो x बराबर में आठ हो गया और y बराबर क्या हो जाएगा, y बराबर आपका जो दिया है ऊपर हमने निकाला यहाँ माइनस तीन, तो x का आठ और y का माइनस तीन, समझ गए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं तीन नंबर। समीकरण दिया है हमारे पास एक बटा एक्स प्लस पांच बटा वाई बराबर तीन में x बराबर दो हो तो y का मान निकालिए। तो चलिए हम लोग x की जगह इसमें दो रख देते हैं, x बराबर दो पर क्या हो जाएगा वन बाई एक्स की जगह क्या रख देंगे दो प्लस में पांच बटा वाई बराबर में तीन। चलिए आगे सॉल्व करते हैं, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ पांच बटा वाई बराबर में तीन माइनस एक बटा दो, देखे ना ये प्लस वाला उधर जाके माइनस का, पांच बटा वाई बराबर में इधर एलसीएम ले लेंगे दो, यहाँ कुछ नहीं है नीचे तो यहाँ वन है, वन में से डिवाइड करेंगे टू, टू जाके थ्री में टू करेगा सिक्स, और इसमें से बात करेंगे एक एक जाके एक में गुना करेगा एक ही आएगा।
पांच बट्टा वाई बराबर में पांच, यहाँ घटेगा तो आपका पांच हो जाएगा और बट्टा में दो, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं तो पांच वाई बराबर में आ जाएगा दस, यानी कि y बराबर में हो जाएगा दस बट्टा में पांच, कट के कितना आ जाएगा दो, y का मान कितना आ गया दो आ गया। तो हमें y का ही ना मान निकालना था। चलते अब अगले क्वेश्चन पे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, चार नंबर कह रहा है निम्न समीकरणों के युग्मों को विलोपन विधि से हल कीजिए। तो मैंने आपको विलोपन विधि बता रखी है पार्ट टू वीडियो में, चलिए देखते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए दिया है three x plus four y बराबर में दस, ये पहला समीकरण हो गया। और दूसरा समीकरण दिया है हमारे पास two x minus two y बराबर में टू, ये दिया हुआ है, ये दूसरा समीकरण है। मुझे क्या करना है, यहाँ x और y का मान निकालना है विलोपन विधि से। तो देखिए मैं क्या करूंगा, मैं देख रहा हूं मुझे या तो x वाले टर्म को सेम करना होगा या तो y वाले को, दोनों समीकरण में। तो अगर मैं समीकरण दो में दो से गुना कर दूं और समीकरण एक में एक से गुना कर दूं तो यहाँ भी माइनस का चार हो या यहाँ प्लस का चार हो, तो कट जाएगा ना। इसलिए लिखेंगे समीकरण एक में एक से, समीकरण एक में एक से तथा समीकरण दो में, समीकरण दो में दो से गुणा करने पर, ठीक है, तो एक से गुना का तो वही आ जाएगा थ्री एक्स प्लस में फोर वाई बराबर में दस, और समीकरण दो में दो से गुना होगा तो हो जाएगा चार एक्स माइनस चार वाई बराबर में चार। तो हमें करना क्या होता है इसमें, या तो एक्स वाले टर्म को या तो वाई वाले को सेम करना होता है। तो देखिए तो यहाँ वाई वाला सेम हो गया ना, और यहाँ पे अब साइन बदलने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि पहले से ये प्लस माइनस में है, तो ये कट जाएंगे। यहाँ पे ये आपका जुड़ जाएगा सात एक्स और यहाँ पे हो जाएगा चौदह, यानी ये जाएगा भाग में तो एक्स बराबर हो जाएगा चौदह बटा में सात, कट के दो, तो एक्स का मान कितना आ गया दो आ गया। अब एक्स का मान समीकरण एक या दो किसी में भी रख दीजिए, लिखेंगे एक्स का मान, एक्स का मान समीकरण एक में रखने पर, किसी में भी रख सकते हैं, इससे कोई दिक्कत नहीं है, समझे ना। चलिए रखते हैं। तो समीकरण एक आपका है थ्री एक्स प्लस का फोर वाई बराबर में टेन, हमें एक्स का मान दो रख देना है, तो तीन गुना दो प्लस में चार वाई बराबर में दस। आगे सॉल्व करते हैं, तीन गुना छः हो जाएगा छः प्लस चार वाई बराबर में दस, यानी कि चार वाई बराबर में दस में से छः घटा देंगे, तो यहाँ चार वाई बराबर क्या आ जाएगा, चार आ जाएगा, यानी कि y का मान कितना हो जाएगा चार बट्टा चार, कट के आपका कितना हो जाएगा एक, यानी y का मान कितना आ गया एक आ गया। इसलिए यहाँ लिख सकते हैं कि x बराबर दो हुआ और y बराबर में एक। समझ गए। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। चलिए अगला समीकरण देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू के लिए।
चलिए देखते हैं थ्री एक्स माइनस का फाइव वाई, ये माइनस का चार जो है ना मैं इधर भेज देता हूँ, बराबर में प्लस का चार हो गया। और दूसरा वाला समीकरण नाइन एक्स और ये प्लस का दो वाई को इधर लेके आता हूँ, माइनस का दो वाई बराबर में सेवन। समझे ना मैंने क्या किया, वेरिएबल्स को एक तरफ और कांस्टेंट को एक तरफ कर लिया, इसको सीधा कर लिया, देख रहा था ना, माइनस वाले को इधर भेज दिया और ये प्लस में टू वाई जो था उधर इसको इधर लेके चला, क्योंकि ये वेरिएबल है तो वेरिएबल के साथ मैंने रखा। अब क्या करेंगे, तो हम लोग इसको समीकरण एक मान लेते हैं और इसको समीकरण दो मान लेते हैं। समीकरण एक में मैं तीन से गुना कर देता हूँ, समीकरण दो में एक से गुना कर देता हूँ, ताकि दोनों जगह यहाँ पे नाइन एक्स हो जाए, समझे ना, इसीलिए मैंने किया। या फिर हम लोग समीकरण एक में दो से गुना कर देते हैं और समीकरण दो में पांच से गुना कर देते हैं। इसमें समीकरण एक में दो से गुना और इसमें पांच से गुना, तो आपका वाई वाला सेम हो जाता। समझ रहे ना बात को, कोई भी एक्स, एक्स का गुणांक या वाई का गुणांक सेम करना होगा। चलिए अब देखते हैं, लिखेंगे समीकरण एक में तीन से तथा समीकरण दो में एक से गुणा करने पर, गुणा करने पर, चलिए गुणा करके देखते हैं तो क्या हो जाएगा, नाइन एक्स माइनस का ये पांच वाई है ना जी, तो पांच तिया पंद्रह हो जाएगा, पंद्रह वाई और बराबर में चार तिया बारह, इधर एक से गुना होगा तो यही आएगा नाइन एक्स माइनस दो वाई बराबर में सात। अब यहाँ हमें साइन बदलना होगा क्योंकि दोनों प्लस में है, समझे ना बात को। तो यहाँ पे देखिए ये माइनस, यहाँ माइनस है तो प्लस, यहाँ प्लस है तो माइनस, कहने का मतलब मैं घटा रहा हूं यहाँ पर, ये कट गया। यहाँ देखिए माइनस, ये माइनस हट चुका है, यहाँ पे ये प्लस का आ गया है, प्लस का दो वाई है और माइनस का कितना है पंद्रह वाई है, तो माइनस का तेरह आ जाएगा और बराबर में यहाँ घटेगा तो पांच, ये ना हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो y बराबर क्या आ जाएगा माइनस पांच बट्टा में तेरह, ये तेरह आ गया भाग में, तो y का मान तो निकल गया माइनस पांच बट्टा तेरह। अब y का मान समीकरण एक या दो में रखना होगा ना जी, तो लिखेंगे y का मान समीकरण, चलो हम इस बार दो में रख देते हैं, उसे कोई प्रॉब्लम नहीं, किसी भी समीकरण में रख सकते हैं। दो में रखने पर, समीकरण दो में रखने पर, समीकरण दो है नाइन एक्स माइनस दो वाई बराबर में सात। चलिए अब यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, y का मान रख देते हैं, नाइन एक्स माइनस का दो, y का मान कितना है माइनस का पांच बट्टा तेरह बराबर में सात। नाइन एक्स माइनस माइनस यहाँ प्लस हो जाएगा, पांच दूना दस और बट्टा में तेरह बराबर में सात, इस प्लस में उधर ले जाते हैं, घटाते हैं, यहीं पे कर दूं क्या, नाइन एक्स बराबर में हो जाएगा सात माइनस का दस बट्टा तेरह, नाइन एक्स बराबर में यहाँ एलसीएम लेंगे तेरह, या कुछ नहीं नीचे तो एक है और एक में तेरह भाग तेरह, तेरह सात इक्यानवे हो जाएगा और माइनस का दस, समझ गए। नाइन एक्स बराबर में माइनस, यहाँ ऊपर घटा देंगे, माइनस करेंगे तो इक्यासी और बट्टा में तेरह, यानी एक्स बराबर में इक्यासी बट्टा तेरह और गुना में नौ, ये गुना वाला जो है इधर भाग में आ गया, ये नौ नौ इक्यासी, यानी कि एक्स का मान कितना गया है नौ बट्टा में तेरह। तो यहाँ लिख सकते हैं कि इसलिए x बराबर में आपका आ गया नौ बट्टा तेरह और y बराबर में क्या आया है माइनस का पांच बट्टा तेरह। समझ गए। चलते हैं अब अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, यहाँ भी हमें x और y का मान निकालना है, हल करना है समीकरण को। तो देखिए आप चाहो तो डायरेक्ट इस तरह भी बना सकते हो, लेकिन अगर आपको दिक्कत हो रही हो तो पहले इसे एलसीएम लेके सॉल्व करके एक रैखिक समीकरण के व्यापक रूप में बदल लो। जैसे देखिए x by two plus two y बट्टा थ्री बराबर माइनस वन दिया, तो इसका एलसीएम लो, सॉल्व करेंगे थोड़ा सा, इसमें इसका एलसीएम छः, इसमें से भाग करेंगे तीन, तीन जाके x में गुना करेगा तीन एक्स प्लस इसमें से भाग करेंगे दो, दो जाके दो में y में गुना करेगा चार वाई बराबर में माइनस का एक, यानी कि तीन एक्स प्लस का चार वाई बराबर में माइनस का छः, ये पहला समीकरण हुआ। दूसरा वाला देखिए x माइनस वाई बट्टा टू बराबर में है थ्री, एलसीएम लेते हैं टू, या कुछ नहीं नीचे तो वन है, वन में से भाग करेंगे टू, टू जाके इसमें गुना करेगा टू एक्स माइनस का, इसमें से भाग करेगा एक, एक जाके वाई में गुना करेगा वाई बराबर में थ्री, ये जाके उधर गुना कर देगा तो टू एक्स माइनस का वाई बराबर में सिक्स हो जाएगा, ये आपका समीकरण दो। तो अब देखिए हमें क्या करना होगा, x का गुणांक या y का गुणांक सेम लेना होगा। तो चलिए अब इस बार y का करते हैं, समीकरण एक में गुणा कर देते हैं एक से और समीकरण दो में गुणा कर देते हैं चार से, तो ताकि यहाँ भी चार वाई और यहाँ भी चार वाई हो जाए। तो लिखेंगे समीकरण एक में एक से, समीकरण एक में एक से तथा समीकरण दो में चार से गुना करने पर, समीकरण दो में चार से गुना करने पर, गुणा करने पर, चलिए तो समीकरण एक में एक से गुना करिए तो तीन एक्स प्लस चार वाई बराबर में माइनस का छः, और इसमें चार से गुना करेंगे तो आठ एक्स माइनस का चार वाई बराबर में छः चौका कितना हो जाएगा चौबीस, ये आपका कट जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा ग्यारह एक्स और बराबर में यहाँ सॉल्व करेंगे तो आपका कितना आ जाएगा, घटाएंगे तो आपका कितना आ जाएगा यहाँ पर अठारह आ जाएगा ना जी, अठारह आ जाएगा, ये प्लस का चौबीस, चौबीस में से छह गया अठारह, यानी x का मान यहाँ से आ जाएगा अठारह बटा में ग्यारह। आपके बुक में आंसर सेम नहीं मिलेगा, एक्चुअल में क्या है कि इसमें ही कुछ गलती है आपके समीकरण में, उसको सुधार कर आपको दिखा दूंगा। यहाँ पे x का मान समीकरण किसी में भी रख सकते हैं, समीकरण दो में ही रख दे, समीकरण दो में रखने पर ठीक है, x का मान समीकरण दो में रख देते हैं या समीकरण एक में भी रख सकते हैं। तो समीकरण दो ये रहा टू एक्स माइनस का वाई बराबर में छः। तो देखो x का मान यहाँ पे क्या रखना है, अठारह बटा में ग्यारह माइनस का वाई बराबर में यहाँ छः। चलिए ये कितना हो जाएगा यहाँ पर अठारह में दो से गुना हो जाएगा तो कितना आ जाएगा छत्तीस और बटा में ग्यारह माइनस वाई बराबर में छः, यानी कि छः को इधर भेज देता वाई को इधर भेज देता, वाई का मान क्या आ जाएगा छत्तीस बटा ग्यारह माइनस का छः। तो वाई का मान हो जाएगा, यहाँ एलसीएम लेते हैं ग्यारह, तो यहाँ छत्तीस और माइनस का छियासठ, यानी वाई का मान आ जाएगा माइनस का तीस बटा में ग्यारह। समझे ना बात को, यानी x का मान जो हुआ आपका, इसलिए x का मान जो हुआ अठारह बटा ग्यारह और y का मान जो हुआ माइनस तीस बटा में ग्यारह, ये होगा। समझे ना बात को। तो आपके बुक में जो आंसर दिया है ना वह x का मान दिया हुआ है दो और y का मान दिया है माइनस का तीन। तो ये कब आता है, जब यहाँ पे बटा में तीन लेते तब, x माइनस वाई बटा तीन यहाँ रहता ना बराबर में तीन, बाकी सब सही है, यहीं पे अगर तीन खाली रख दिया जाए तो ये आंसर आने लगेगा। चलिए मैं यहाँ तीन करके भी आपको बना के दिखा देता हूँ। चलिए देखते हैं इसको। तो मैं क्या करता हूँ, पहले वाले को लेता हूँ एक्स बट्टा दो, पिछले अभी जब क्वेश्चन बताया था ना फाइव नंबर यहाँ टू लेकर, उसी तरह से ये भी बनाऊंगा। इधर एलसीएम लीजिए छः, इसमें भाग करेंगे तीन जाके एक्स में गुना करेगा थ्री एक्स, इसमें भाग करेंगे दो, दो जाके वाई में, दो वाई में गुना करेगा चार वाई बराबर माइनस वन, यानी थ्री एक्स प्लस का फोर वाई बराबर में माइनस का छः, पहला समीकरण। दूसरे के लिए x माइनस का वाई बट्टा थ्री बराबर में थ्री, या एलसीएम होगा थ्री, यहाँ आ जाएगा थ्री एक्स माइनस का वाई बराबर में थ्री, यानी थ्री एक्स माइनस वाई बराबर में आ जाएगा कितना हो जाएगा थ्री थ्री जा कितना आ जाएगा नाइन हो जाएगा। समझे ना, इसे मैं समीकरण दो ले लेता हूं। तो मैं समीकरण एक में गुना करता हूं एक से, या देखो ना पहले से ही सेम है, एक्स वाला दोनों सेम ही है, गुना करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, एक्स का गुणांक सेम ही है, गुना करने की जरूरत नहीं है। समीकरण एक तथा दो से, ठीक है, समीकरण एक तथा दो से three x plus four y बराबर माइनस छः और ये है आपका थ्री एक्स माइनस वाई बराबर में नाइन। चलिए अब यहाँ पे सॉल्व करते हैं। यहाँ से देखिए माइनस प्लस माइनस, तो ये दोनों कट जाएगा, ये माइनस हट गया, ये प्लस का आ गया, फोर वाई और वाई फाइव वाई, और ये दोनों माइनस का हुआ, ये माइनस का नाइन माइनस का छः, तो कितना हो जाएगा माइनस का पंद्रह, वाई बराबर में पाँच जाएगा भाग में माइनस पंद्रह बट्टा पाँच कट के तीन, यानी वाई का मान माइनस का तीन आ गया। तो वाई का मान माइनस तीन आ गया, समीकरण एक या दो किसी में भी रख दो, वाई का मान समीकरण समीकरण दो में रखने पर, दो में रखने पर, समीकरण दो में रख देते हैं y का मान यहाँ पर, तो समीकरण दो ये आपका है थ्री एक्स माइनस का y बराबर में नाइन, y का मान यहाँ माइनस तीन रख देना है, माइनस तीन रख देना है, तो यहाँ से हो जाएगा थ्री एक्स प्लस का थ्री बराबर में नाइन, थ्री एक्स बराबर क्या हो जाएगा नाइन माइनस थ्री, यानी थ्री एक्स बराबर में हो जाएगा सिक्स, तो तीन ले जाएंगे भाग में, तो एक्स का मान क्या आ जाएगा छह बट्टा में तीन कट जाएगा दो, यानी कि एक्स का मान क्या आ गया यहाँ से दो आ गया, इसलिए ये लिख सकते हैं एक्स बराबर में दो और वाई बराबर में माइनस तीन। समझ गए। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, समीकरण दिए हुए हमारे पास दो, ठीक है, एक दिया है five x minus seven y बराबर में एट और दूसरा समीकरण दिया है दस एक्स प्लस का थ्री वाई बराबर में थर्टी थ्री। ये दो समीकरण है, इसमें से x को विलोपन कर यानी x को एलिमिनेट कर देना है और y में समीकरण ज्ञात करके उसका हल ज्ञात करना है, ठीक है। तो जब x को एलिमिनेट करना है तो मुझे x के गुणांक को समान करना होगा, तो समीकरण एक में दो से गुणा कर दिया, समीकरण दो में एक से गुणा कर देते हैं। लिखेंगे समीकरण एक में दो से तथा समीकरण दो में, समीकरण दो में एक से गुणा करने पर, गुणा करने पर, चलिए देखते हैं क्या होता है। दस एक्स माइनस का चौदह वाई प्लस का सोलह बराबर में प्लस का सोलह हो जाएगा, और इसमें दस एक्स प्लस का तीन वाई बराबर में तैंतीस है, तो ऐसे ही रहेगा। चलिए यहाँ पे साइन बदलते हैं, माइनस माइनस माइनस, हमें क्या करना है, एक्स वाले को एलिमिनेट करना है, कट जाएगा एक्स वाला, समझ रहे हैं ना। चलिए अब यहाँ पे देखिए समीकरण माइनस का चौदह वाई है और ये प्लस हट गया, यहाँ पे भी माइनस का तेरह वाई है और बराबर में यहाँ पर घटाएंगे तो कितना आ जाएगा आपका, तो यहाँ आ जाएगा सत, कितना आ जाएगा जी सत्रह, सॉरी ये थ्री है, मैंने तेरह गलती से लिख दिया है, माइनस का थ्री है ना, ठीक है, और बराबर में इधर माइनस का सत्रह, समझे। तो ये दोनों माइनस का है, दोनों माइनस का है, तो जोड़ दो इसको, तो माइनस का सत्रह वाई बराबर में माइनस का सत्रह, माइनस माइनस काट देते हैं और ये जाएगा भाग में, तो यहाँ से y बराबर हो जाएगा सत्रह बट्टा सत्रह, कट के एक आ जाएगा, y का मान कितना आ गया एक। तो देखो हमने x को एलिमिनेट किया, y में समीकरण ज्ञात करके y का मान निकाल लिया, और फिर y का मान निकालने के बाद अब हम लोग x का मान निकाल देंगे समीकरण एक या दो में रखकर। तो लिखेंगे y का मान समीकरण एक में रखने पर, किसी में भी रख सकते हैं, समीकरण एक दो किसी में भी। तो है समीकरण एक क्या है, पांच वाई पांच एक्स माइनस सात वाई बराबर में आठ, तो पांच एक्स माइनस का सात वाई का मान कितना है, एक है और बराबर में आठ। चलिए सॉल्व करते हैं, पांच एक्स माइनस का सात बराबर में आठ, पांच एक्स बराबर में हो जाएगा, ये जाकर जुड़ जाएगा आठ प्लस सात, यानी कि पांच एक्स बराबर में पंद्रह, ठीक है, एक्स बराबर में आ जाएगा पंद्रह बट्टा पांच, कट जाएगा तीन बार में, तो एक्स का मान कितना आ गया तीन। इसलिए यहाँ लिख सकते हैं कि x बराबर में तीन है और y बराबर में एक है। समझ गए, कोई दिक्कत नहीं है। तो अगला क्वेश्चन देखिए सेवन नंबर, दो समीकरण दिए हैं, एक दिया है a x plus b y बराबर में टू, पहला समीकरण, और दूसरा दिया है b x plus a y बराबर में थ्री, ये समीकरण दूसरा है। क्या कह रहा है कि इसमें से y को विलुप्त करना है, तो y को हमें समान करना होगा तभी ना विलुप्त होंगे। चलिए तो y के गुणांकों को समान करना होगा, तो समीकरण एक में गुणा कर देते हैं a से और समीकरण दो में गुणा कर देते हैं b से, ताकि ये भी आपका यहाँ पे आ जाएगा ए बी ए वाई और यहाँ पे भी ए बी वाई आ जाएगा, समझ रहे हैं ना। तो लिखेंगे समीकरण एक में ए से तथा समीकरण समीकरण दो में बी से गुणा करने पर, गुणा करने पर, चलिए तो ए से गुणा करेंगे तो हो जाएगा ए स्क्वायर एक्स प्लस में ए बी वाई बराबर में टू ए, और इसमें बी से गुणा करेंगे तो हो जाएगा यहाँ पे बी स्क्वायर एक्स प्लस में ए बी वाई बराबर में थ्री बी, समझे ना। यहाँ पे साइन बदलते हैं, माइनस माइनस माइनस, ये दोनों कट जाएंगे ना प्लस माइनस में है तो ये देखो यहाँ पे बचेगा ए स्क्वायर एक्स माइनस का बी स्क्वायर एक्स और इधर होगा टू ए माइनस का थ्री बी। यहाँ से एक्स कॉमन कर लेते हैं, देख रहे हैं ना, वाई वाला एलिमिनेट हो गया, तो यहाँ पे a square minus b square बचेगा एक्स कॉमन करने पे और बराबर में two a minus three b. यहाँ से एक्स का मान क्या आ जाएगा two a minus three b और बटा में a square minus b square. यही ना हमें निकालना था, वाई को एलिमिनेट करके हटा देना था, विलुप्त कर देना था, एक्स का मान हमने निकाल दिया, एक्स के रूप में समीकरण ज्ञात कर दिया। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर आठ। यहाँ पे समीकरण दिया हुआ है टू एक्स वाई बराबर में फोर एक्स प्लस का थ्री वाई। क्या कह रहा है, तो y का मान ज्ञात करना है x के पदों में, y का मान निकालना, तो y को मैं एक तरफ करूंगा ना, तो इस थ्री वाई को प्लस का जो थ्री वाई है इधर लेके आता हूं माइनस में, टू एक्स वाई माइनस का थ्री वाई, क्योंकि मुझे y का मान निकालना है, और बराबर में फोर एक्स। यहाँ से y कॉमन कर लेता हूं तो बच जाएगा two x minus three into में y बराबर में चार एक्स, यानी y का मान क्या आ जाएगा चार एक्स बटा में टू एक्स माइनस थ्री। तो y का मान निकल नहीं गया x के पद में, ये आपका आंसर हो गया, समझ गए।
क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, यहाँ x और y का मान निकालना, हल करना है ना समीकरण को। पहला समीकरण देखते हैं x प्लस वाई बराबर में आठ दिया है और दूसरा समीकरण x माइनस वाई बराबर में प्लस का टू उधर जाके माइनस का टू हो जाएगा ना, एक तरफ कर लिए, ये आपका समीकरण दो है। कुछ नहीं चेंज करने की जरूरत है ना गुना करने की जरूरत है। ये देख रहे हैं y के गुणांक और यहाँ y के गुणांक समान मिल जाएंगे, प्लस माइनस में है कट जाएगा। X x क्या हो जाएगा टू एक्स और इधर आ जाएगा आपका छः, आठ में से दो घटाएंगे ना जी, ये माइनस में प्लस में है तो, तो x का मान क्या आ जाएगा छः बट्टा दो कट के तीन आ गया, x का मान क्या आ गया तीन आ गया। अब लिखेंगे x का मान समीकरण किसमें रख दिया जाए, एक में रख दें, एक में रखने पर, ठीक है, समीकरण एक में रख देते हैं। तो समीकरण एक है x प्लस वाई बराबर आठ, x का मान तीन रख देना है, तो यहाँ से y का मान क्या आ जाएगा, y का मान पांच आ जाएगा, आठ में से तीन गया पांच, इसलिए यहाँ लिख सकते हैं कि x बराबर में तीन है, y बराबर में पांच है। समझ गया, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। अगला क्वेश्चन नंबर देखिए दस, हल करना है यहाँ भी x y का मान निकालना। तो पहला समीकरण दिया है रूट दो एक्स प्लस का रूट तीन वाई बराबर में जीरो और दूसरा है रूट तीन एक्स, इसे मैं रूट आठ को चाहूं तो ऐसे नहीं लिख सकता हूँ, दो गुना दो गुना दो पेयर बन जाएगा, बाहर निकल जाएगा, दो रूट दो हो जाएगा। वैसे लिखने से कोई फायदा नहीं है लेकिन लिख देते हैं भाई, कोई दिक्कत नहीं है। माइनस का दो रूट दो वाई बराबर में जीरो, ये समीकरण एक है, ये आपका समीकरण दो है। तो मैं एक काम करता हूँ, दोनों में से किसी एक को समान करना होगा तो मैं समीकरण एक में गुना कर देता हूँ रूट तीन से और समीकरण दो में गुना कर देता हूँ रूट दो से, ताकि ये भी रूट सिक्स एक्स हो जाए, यहाँ भी रूट सिक्स एक्स आ जाए। तो लिखेंगे समीकरण एक में, समीकरण एक में रूट तीन से तथा समीकरण दो में रूट दो से गुणा करने पर, गुणा करने पर, चलिए तो इसमें रूट तीन से गुणा करेंगे तो क्या आएगा, रूट छह एक्स प्लस का रूट तीन में रूट तीन से होगा तीन हो जाएगा, तीन वाई बराबर में जीरो। अच्छा रूट दो में इसे करना है तो रूट छह एक्स माइनस का, यहाँ देखो रूट दो में रूट दो से गुना होगा दो, दो दूना चार हो जाएगा, चार वाई बराबर में जीरो में गुना होगा रूट दो से तो जीरो। यहाँ देखिए माइनस प्लस माइनस ये कट जाएगा, यहाँ पे देखिए ये माइनस हट चुका है, यहाँ प्लस का चार वाई प्लस का तीन वाई, तो सात वाई बराबर में जीरो, यानी वाई बराबर में हो जाएगा जीरो बट्टा सात, कहने का मतलब वाई का मान जीरो आ गया। अब वाई का मान समीकरण एक में रख देते हैं, समीकरण एक में रखने पर तो समीकरण एक क्या है आपका, रूट दो एक्स प्लस रूट तीन वाई बराबर में जीरो। तो y का मान जीरो रखना है, रूट दो एक्स प्लस में रूट थ्री वाई के जगह जीरो बराबर जीरो, तो ये जीरो हो जाएगा। रूट दो एक्स बराबर में जीरो यानी x बराबर में, x बराबर में क्या हो जाएगा आपका जीरो बटा रूट दो यानी कि जीरो। तो इसलिए हम लोग x बराबर जीरो और y बराबर जीरो देंगे, इसलिए x और y का मान क्या है, दोनों का मान जीरो ही आया है। समझ गए ना। चलिए तो इस वीडियो को हम लोग यहीं पे इन कर देते हैं। नेक्स्ट वीडियो में आगे क्वेश्चन को देखेंगे। आपको हमारे तीन चैनलों को सब्सक्राइब करना होगा। पहला है path finder classes Chhapra, path finder classes Chhapra. दूसरा है Bharati Bhawan Ravikant sir, Bharati Bhawan Ravikant sir. और तीसरा चैनल है रविकांत सर के नाम से, रविकांत सर के नाम से। तीनों चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और इससे रिलेटेड वीडियो के लिए सीधे डिस्क्रिप्शन में जाएंगे और इसके रिलेटेड नोट्स के लिए गूगल पे जाके सर्च करेंगे W W W dot Ravikant sir dot in, Ravikant sir dot in. और यहाँ पर जाकर आप सभी क्लासेस के नोट्स और उनके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं।